हेलो दोस्तों, आज की वीडियो HRMS से ही रिलेटेड है। HRMS में सर्विस बुक वैलिडेट करने की लास्ट डेट कल कंप्लीट हो चुकी है, लेकिन अभी भी कई डिपार्टमेंट्स में सर्विस बुक सभी एम्प्लॉयज़ की वैलिडेट नहीं हुई है। तो एक बार फिर हो सकता है कि चीफ सेक्रेटरी से इस डेट को एक्सटेंड करने के ऑर्डर आ जाएं। HRMS में सर्विस बुक को अपडेट करने में जो कुछ एक प्रॉब्लम्स आ रही थी, जो हमने लास्ट वीडियो में भी डिस्कस की थी, उसमें एक जो अर्न लीव और हाफ पे लीव्स हैं उसको अपडेट करने में प्रॉब्लम्स आ रही है। तो आज की वीडियो उसी से रिलेटेड है। और आज की वीडियो में हम ये भी देखेंगे कि जो एडमिन लॉगिन होता है हमारा, अगर किसी भी पोस्ट के एम्प्लॉय के लिए कुछ परमिशंस अलाउड नहीं की गई हैं तो उन परमिशंस को हम एडमिन लॉगिन से कैसे ग्रांट कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि किसी वीडियो में कोई बात बतानी अगर रह जाती है और आपको उस बात का पता है तो उसको शेयर ज़रूर करें कमेंट के थ्रू, ताकि दूसरों को भी उस बात का पता चल सके। जैसे कि मैं आपको दिखाऊं, लास्ट वीडियो जो मैंने बनाई थी उसमें लीव्स को अपडेट करने का ऑप्शन नहीं था, लेकिन ये तमन कुमार हैं एक, उन्होंने कमेंट करके बताया कि हिस्टोरिकल ट्रांजैक्शन से जो हमारी हाफ पे लीव और अर्न लीव अभी तक इकट्ठी हुई हैं उनको अपडेट किया जा सकता है। मैंने किसी एम्प्लॉय की हिस्टोरिकल ट्रांजैक्शन से अपडेट की नहीं थी, तो इन्होंने कमेंट करके बताया, उसके लिए तमन कुमार जी का बहुत बहुत धन्यवाद। और जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था कि चैनल एम्प्लॉयज़ की हेल्प के लिए ही है, तो अगर आपको भी किसी चीज़ का पता हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप चेकर को लॉगिन कर लें। चेकर को लॉगिन करने के बाद सबसे पहले हम देखते हैं कि जो अभी तक की हमारी लीव्स इकट्ठी हुई हैं उनको अपडेट करने के लिए हमें ट्रांजैक्शन में जाना पड़ेगा। ट्रांजैक्शन में जाके हिस्टोरिकल ट्रांजैक्शन और उसके बाद फिर से हिस्टोरिकल ट्रांजैक्शन। जिस एम्प्लॉय की भी आपने लीव्स अपडेट करनी है उसका डेजिग्नेशन सेलेक्ट करें। डेजिग्नेशन सेलेक्ट करके टाइप में सर्विस बुक सेलेक्ट करके जब आप सर्च करेंगे तो उस डेजिग्नेशन के सभी एम्प्लॉय शो हो जाएंगे। जिसकी भी लीव्स आपने अपडेट करनी है उस एम्प्लॉय को सिलेक्ट करें। यहाँ पर अब लेफ्ट हैंड साइड में जो ऑप्शंस हैं उसमें लीव बैलेंस का ऑप्शन है, लीव बैलेंस पे क्लिक करें। इसमें दो ऑप्शन शो होंगे आपको, एक अर्न लीव का, एक हाफ पे लीव का। यहाँ पर अगर किसी की नंबर ऑफ़ लीव्स ठीक नहीं आ रही हैं, जैसे कि अगर सॉफ्टवेयर ने 24 दिन पर एक अर्न लीव के हिसाब से ही कैलकुलेशन की है और उस एम्प्लॉय की 10 साल की सर्विस कंप्लीट हो चुकी है और उसकी लीव्स गलत आ रही हैं यहाँ पर, तो आप यहाँ से उसको एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ से उसके नंबर ऑफ़ लीव्स चेंज करके अपडेट कर दें। इस तरीके से अभी तक की जो बैलेंस लीव्स हैं वो यहाँ से अपडेट हो जाएंगी। और अगर आपको किसी एम्प्लॉय की ऑफलाइन लीव की एंट्री करनी है तो उसके लिए अगर हम ट्रांजैक्शन में, फ्यूचर ट्रांजैक्शन में जाके ट्राई करेंगे तो वो नहीं हो पाएगी।
अगर मैं फ्यूचर ट्रांजैक्शन में जाके किसी भी एम्प्लॉय को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर जो लीव अवेल्ड का ऑप्शन है इसमें जाके अगर हम ऐड करने की ट्राई करते हैं तो यहाँ पर एंट्रीज़ करने का तो ऑप्शन आ जाता है, लेकिन जब हम इसको सेव करेंगे तो ये सेव नहीं हो पाएगी। ये सारी एंट्रीज़ करके अगर मैं सेव करता हूँ तो यहाँ पर लिखा हुआ आता है कि please apply leave either from checker login, leave admin module और इंट्रा हरियाणा। तो इंट्रा हरियाणा पर हम जो भी लीव अप्लाई करते हैं अप्रूव होने के बाद वो ऑटोमेटिक यहाँ पर शो हो जाती हैं। लेकिन अगर हमने कोई ऑफलाइन लीव की एंट्री करनी है तो उसके लिए हमें मॉड्यूल में जाना पड़ेगा और लीव मॉड्यूल में जाके लीव अप्लाई ऑफलाइन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद अगर हम डेजिग्नेशन सेलेक्ट करते हैं तो कोई भी डेजिग्नेशन हमें शो नहीं हो रहा है, कोई भी ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। इसका मतलब जो एडमिन यूज़र आईडी है आपकी, एडमिन लॉगिन, वहाँ से आपको परमिशन ग्रांट नहीं की गई है ऑफलाइन लीव एंट्री करने की। इसी तरीके से अगर कोई और ऑप्शन भी है जो आपको शो नहीं हो रहा है तो एक बार आप ये ज़रूर चेक करें कि एडमिन लॉगिन से उसकी परमिशन आपको मिली हुई है या नहीं। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ, जैसे ट्रांजैक्शन में, फ्यूचर ट्रांजैक्शन में जाके हम सर्विस बुक सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर सर्विस बुक के साथ साथ पनिशमेंट का भी ऑप्शन है, पनिशमेंट की एंट्री करने का, लेकिन किसी किसी डेजिग्नेशन के लिए ये ऑप्शन शो नहीं होता है। ये ऑप्शन तभी शो नहीं होगा जब एडमिन लॉगिन से आपको उस पोस्ट के लिए परमिशन ग्रांट नहीं की गई है। तो अब हम देखते हैं कि एडमिन लॉगिन से हम परमिशन ग्रांट कैसे कर सकते हैं। उसके लिए आप अपनी एडमिन की आईडी है जो वो लॉगिन कर लें। यहाँ पर आपकी जो लेवल एडमिन यूज़र है वो आईडी लॉगिन हो चुकी है। लेवल एडमिन यूज़र लॉगिन करने के बाद आपको जाना है यूज़र मैनेजमेंट में। यूज़र मैनेजमेंट के अंदर यूज़र परमिशन का ऑप्शन है, यूज़र परमिशन पे क्लिक करें। यहाँ पर आपका जो ऑफिस है उसमें हो सकता है एक से ज़्यादा चेकर हों या फिर एक से ज़्यादा मेकर हों। मेकर के लिए अगर आपको कोई परमिशन ग्रांट करनी है तो आप चेकर से कर सकते हैं। यहाँ से जो भी चेकर को परमिशंस ग्रांट करनी है वो ग्रांट की जा सकती हैं। उसके लिए यूज़र आईडी में जाके जिस भी चेकर को आप परमिशन ग्रांट करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करें। उसके बाद परमिशन सेलेक्ट करनी है हमें कि किस टाइप की परमिशन आप देना चाहते हैं उस चेकर को। तो यहाँ पर जैसे मैंने आपको दिखाया था कि हम लीव की एंट्री नहीं कर पा रहे थे, तो लीव को सिलेक्ट करें और सर्च करें। यहाँ से अब जिस जिस भी पोस्ट की परमिशन आप ग्रांट करना चाहते हैं उसके सामने टिक करके और अपडेट पे क्लिक कर दें। इसी तरीके से कोई और पोस्ट है जिसकी परमिशन आप ग्रांट करना चाहते हैं तो उसको भी सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करते टाइम रूल्स का ध्यान अवश्य रखें कि जिस पोस्ट को आप सिलेक्ट कर रहे हैं, जैसे डिप्टी सुप्रिटेंडेंट है तो इसमें दो पोस्ट हैं, एक हेडक्वार्टर के रूल्स के अंडर है, एक फील्ड के रूल्स के अंडर है। तो अगर आप फील्ड पे हैं तो फील्ड को ही सिलेक्ट करें और उसको अपडेट कर दें।
इस तरीके से सभी पोस्ट की परमिशन अपडेट करने के बाद आप एंट्री कर पाएंगे। इसके अलावा भी अगर कोई और परमिशन आप ग्रांट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से आप सिलेक्ट करके ग्रांट कर सकते हैं। इन परमिशंस के अलावा एक डिसिप्लिनरी मेन्यू परमिशंस का ऑप्शन भी है। इसमें भी आप जिस चेकर को अलॉट करना चाहें उस चेकर को डिसिप्लिनरी एक्शन होता है जो भी किसी एम्प्लॉय के खिलाफ, उसमें जो जो परमिशंस हैं वो यहाँ से सिलेक्ट करके अपडेट कर सकते हैं। अब जैसे हमने लीव्स की परमिशन अपडेट कर दी हैं तो जो लीव में हम एंट्री नहीं कर पा रहे थे उसको हम चेकर में जाके एक बार चेक कर लेते हैं। चेकर को लॉगिन करने के बाद दोबारा से हम अगर मॉड्यूल में जाके लीव मॉड्यूल पे अप्लाई लीव ऑफलाइन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जब हम डेजिग्नेशन पर क्लिक कर रहे थे तो कोई भी ऑप्शन ओपन नहीं हो रहा था। अब अगर हम यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं तो जिन जिन पोस्ट्स के लिए हमने परमिशन ग्रांट की है उनके लिए ऑप्शन शो हो गए हैं हमें यहाँ पर। तो अब आपको जिसकी भी लीव ऑफलाइन अप्लाई करवानी है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब सारे ऑप्शन शो हो जाएंगे आपको। इसमें भी एक प्रॉब्लम आपको आ सकती है कि यहाँ पर रिपोर्टिंग ऑफिसर शो नहीं होगा कई एम्प्लॉयज़ के नाम के सामने। तो जिन एम्प्लॉयज़ का रिपोर्टिंग ऑफिसर यहाँ पर शो नहीं हो रहा है उसको अगर आप यहाँ से अपडेट करना चाहेंगे, click to update reporting officer, तो आप नहीं कर पाएंगे। उसके लिए आपको एम्प्लॉय इन्फॉर्मेशन का जो ये ऑप्शन है सेकंड ऑप्शन, इसमें जाना है और सबसे पहला ऑप्शन है अपडेट रिपोर्टिंग ऑफिसर, इसको सिलेक्ट करें। यहाँ से आप यूनिक कोड से भी सर्च कर सकते हैं किसी भी एम्प्लॉय को और सर्च करके उसका रिपोर्टिंग ऑफिसर यहाँ से अपडेट कर दें। उसके बाद आपको लीव का जो ऑप्शन है लीव्स की एंट्री करने का, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आज की वीडियो में हमने देखा कि हम लीव्स की एंट्री कैसे कर सकते हैं और जो पुरानी लीव्स हैं उनको कैसे अपडेट कर सकते हैं। जो हमारा एडमिन लॉगिन है वहाँ से हम परमिशंस कैसे ग्रांट कर सकते हैं। तो इससे आपकी ऑलमोस्ट प्रॉब्लम सोल्व हो जाएंगी सर्विस बुक वैलिडेशन की। इसके अलावा भी अगर कोई प्रॉब्लम आपको आ रही है तो कमेंट करके बताएं या फिर ईमेल करें eofficevlog@gmail.com पर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।